Good morning all of you. Today we will discuss the chapter number 3 class 8th Synthetic fibers and plastic. Synthetic fibers and plastic. The clothes which we wear are made up of fabric. Fabric are made up of fibers. जो कपड़ा हम पहनते हैं वो किससे बना होता है? फैब्रिक से। और वो फैब्रिक किससे बनता है? फाइबर से। ओके, अब हमने पहले क्लासेस में सिक्स में सेवन्थ में रीड किए कि जो फाइबर्स होते हैं वो टू टाइप्स के होते हैं। कौन कौन से फाइबर्स होते हैं? एक होते हैं नेचुरल फाइबर और एक होते हैं आर्टिफिशियल फाइबर्स। नेचुरल फाइबर्स और आर्टिफिशियल फाइबर्स। जो नेचुरल फाइबर्स होते हैं वो हमें नेचर से मिलते हैं, प्लांट से, ट्री से, एनिमल से। ओके, और जो Synthetic Fibres होते हैं वो मैन मेड होते हैं। ठीक है, Synthetic Fibres कौन से होते हैं? मैन मेड होते हैं। जो नेचुरल फाइबर्स होते हैं वो वुल, सिल्क, कॉटन, ये सारे हमें कहाँ से मिलते हैं? प्लांट्स और एनिमल से। उनको बोलते हैं हम natural fibre. Okay, synthetic fibres nylon, polyester, ये क्या होते हैं सारे? Synthetic fibres, man made fibres. Okay, अब हम पहले तो हमने नेचुरल फाइबर्स के बारे में पढ़ा है प्रीवियस क्लासेस में। इस क्लास में हम Synthetic Fibres के बारे में पढ़ेंगे। ओके, Synthetic Fibres, पहले बात फाइबर्स क्या होते हैं? कहते हैं जब हम छोटे छोटे यूनिट्स को आपस में जोड़ देते हैं, जो बनता है हम उसको क्या बोलते हैं? फैब्रिक। जैसे इन्होंने एग्जांपल ले रखे ये बीड्स, मोतियों की माला पिरोई हुई है बीड्स, और इनको क्लिप्स को, पेपर क्लिप्स को जोड़ जोड़ के एक चेन बनाई हुई है। ठीक है, Synthetic Fibres also a chain of small units join together. जैसे इसमें स्मॉल छोटे छोटे यूनिट्स को जोड़ के बनाया हुआ है, इसको हम ऐसे ही Synthetic Fibres बनते हैं। Synthetic Fibres एक्चुअली केमिकल से बनते हैं। ठीक है, many such small units combine to form a large single unit called polymer. Polymer कहाँ से आया था? Comes from Greek word poly. Poly means many, mer मतलब यूनिट्स। बहुत सारे यूनिट से मिलके Synthetic Fibres बनते हैं। ओके, क्लियर। नेक्स्ट, अब टाइप्स ऑफ Synthetic Fibres. तो Synthetic Fibres के अब हम इसमें हम टाइप्स पढ़ेंगे। ठीक है, सबसे पहले देखो सिल्क वॉर्म है, चाइना ने डिस्कवर किया था तो उन्होंने बताया भी नहीं था काफ़ी टाइम्स तक, है ना। सिल्क वॉर्म काफ़ी एक्सपेंसिव होता है, काफ़ी इसके जो कपड़े सुंदर होते हैं, बहुत एक्सपेंसिव होता है। ठीक है, तो उसकी जगह पे ना आर्टिफिशियल एक सिल्क हमने बनाई थी, रेयोन।
रेयॉन भी एक सिल्क की तरह ही कपड़ा होता है, जो कि हमें थोड़ा चीप सस्ते में मिल जाता है, ठीक है। सिंथेटिक फाइबर एक कौन सा हो गया, रेयॉन। रेयॉन हमने क्यों सिल्क की जगह पे बनाया था, क्योंकि एक तो सिल्क काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली होता है, है ना, और इसको बनने में भी काफ़ी टाइम लग जाता है, तो हमने उसकी तरह का एक क्या बना दिया, रेयॉन। नेक्स्ट है नाइलॉन। नाइलॉन एक अनदर फैब्रिक है, ठीक है। ये जो रॉ मटेरियल फ्रॉम प्लांट और एनिमल का जो रॉ मटेरियल होता है, जैसे कहाँ से प्रिपेयर होता है, ये कोले और वाटर को मिक्स करके हम क्या बना देते हैं, नाइलॉन बना देते हैं। बहुत ही स्ट्रॉन्ग होता है, इलास्टिक्स होता है, लॉन्ग लास्टिंग होता है, लस्चर होती है इसमें, इजी वॉश होता है, ठीक है। ये ना बहुत स्ट्रॉन्ग होता है। We use many articles made up of nylon such as socks, ropes, tent, toothbrushes, car seat, belt, sleeping bag. ये नाइलॉन बहुत स्ट्रॉन्ग होता है, इसलिए देखो एग्जांपल्स भी दिखा रखी हैं कि नाइलॉन कहाँ कहाँ यूज़ होता है। Okay, nylon are used for making parachutes and ropes for making climbing. Nylon thread is actually stronger than a steel wire. कहते हैं स्टील वायर से भी स्ट्रॉन्ग होता है, तो हम इसकी रोप्स और पैराशूट्स बनाने में यूज़ करते हैं। Okay, next is polyester and acrylic. Polyester is another synthetic fibres made from fabric made from fibre does not get wrinkled easily. कहते हैं इसके रिंकल नहीं पड़ते, ईजिली वॉश होता है ये, जैसे हमें प्रेस करनी पड़ती है, है ना, तो इसमें रिंकल्स नहीं पड़ते। ज़्यादातर शर्ट्स वगैरह आपने देखी होंगी पॉलिएस्टर की बनी होती हैं। पॉलिएस्टर की एक फॉर्म क्या है, Terylene is popular polyester, very fine structure. Okay, कहते हैं एक पेट, पेट की फुल फॉर्म दे रखी है, कहते हैं ये बहुत इम्पोर्टेंट है, इसमें इससे बोटल्स यूटेंसिल्स बनाई जाती हैं, ठीक है। We use sweaters and shawl, blankets, वो किससे बनती हैं, एक्रेलिक से, ठीक है। जो हम यूज़ करते हैं, हम हमें लगता है कि ये वुलन की है, लेकिन वो वुलन नहीं होती, वो जो मार्केट से हमें जो शॉल्स वगैरह मिलती है वो किस चीज़ की होती है, एक्रेलिक। ओके, नेक्स्ट है करेक्टरिस्टिक्स ऑफ Synthetic Fibres. इनके करेक्टरिस्टिक्स क्या है, अभी हमने बहुत पढ़ा है। कहते करेक्टरिस्टिक्स मोस्टली क्या है, एक तो ये ईजिली अवेलेबल है, चीप है, एक्सपेंसिव नहीं होता, ज़्यादा टाइम तक चलता है, हम उसको मेंटेन इजी करके रख सकते हैं। Synthetic Fibres के ये ये करेक्टर्स हैं, है ना।
नेक्स्ट है प्लास्टिक्स। अब हमने Synthetic Fibres की बात की, उसके एग्जांपल्स भी दिए और उसका कंपेयर भी बताया कि हमें जो नेचुरल फाइबर से क्या फ़र्क पड़ता है ना। वो जो नेचुरल फाइबर्स है, एक तो हमारे प्लांट्स से मिलता है, एनिमल से मिलता है, हमें प्लांट काट के वो बनाने पड़ते हैं, है ना। और Synthetic Fibres क्या है, केमिकल से बन जाते हैं, ईजी टू हैंडल होते हैं, रिंकल्स नहीं पड़ते उनके कपड़ों में, चीप होते हैं। जो नेचुरल फाइबर्स होते हैं वो काफ़ी कॉस्टली होते हैं, है ना। अब हम बात करेंगे प्लास्टिक्स की। प्लास्टिक की देखो ये ऐसे चेन जुड़ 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 के बनाई होती है, ठीक है। लीनियर या फिर क्रॉस लिंक्ड अरेंजमेंट होती है प्लास्टिक की, ओके। एक तरह का एक ये भी पॉलीमर ही है, जैसे Synthetic Fibres था वो भी क्या है, पॉलीमर है। कहते हैं हम बहुत सारी चीज़ें यूज़ करते हैं प्लास्टिक की। देखो आपको एग्जांपल भी, टॉयज़, ग्लास, बकेट, है ना। कहते हैं हम क्या करते हैं, प्लास्टिक को ना हम रीयूज़ कर सकते हैं। इसको मेल्ट किया, गर्म किया और ये किसी भी शेप में हम उसको कन्वर्ट कर सकते हैं। अलग अलग साइज़ में, अलग अलग शेप्स में प्लास्टिक अवेलेबल होता है। अब आपने देखा होगा कई प्लास्टिक्स वो बेंट हो जाते हैं, हम उसको हम बेंट करना चाहते हैं, कई प्लास्टिक्स वो बेंट हो जाते हैं, लेकिन कई प्लास्टिक्स बेंट नहीं होते। क्या रीज़न है उसका? कई प्लास्टिक को, जैसे हम प्लास्टिक बॉटल्स हैं, हम उसको क्या करते हैं, गर्म करो, उसकी शेप चेंज हो जाती है, साइज़ चेंज हो जाता है, है ना। कईयों की तो शेप और साइज़ चेंज हो जाता है, कईयों का नहीं होता। वो क्या रीज़न है? देखो, जिन, जिनको हम मोड़ सकते हैं, जिनकी शेप हम चेंज कर सकते हैं, उसको बोलते हैं थर्मोप्लास्टिक। और जिनकी जो, जिनकी शेप चेंज नहीं, नहीं होती, जिन प्लास्टिक्स की, एक बार जो बन गया वो बन गया, है ना, उसको बोलते हैं हम थर्मोसेटिंग प्लास्टिक। इसकी एग्जाम्पल क्या है, बैकेलाइट, मेलामाइन। इससे बहुत सारे प्रोडक्ट बनते हैं हमारे थर्मोसेटिंग से। ऐसी चीज़ें देखो, प्लेट्स हैं, बॉक्सेस हैं, वायर्स हैं, बटन है, स्विचेस हैं। एक बार जो शेप दे दी, दे दी, ठीक है। थर्मो प्लास्टिक्स क्या होते हैं, जिसको हम बेंट कर सकते हैं, जिस प्लास्टिक को हम बेंट कर सकते हैं। लेकिन थर्मोसेटिंग प्लास्टिक क्या है, एक बार जो सेटिंग हो गई होगी उसको फिर से हम चेंज नहीं कर सकते। Okay, plastic as material of choice, कहते हैं हम इसको चूज़ क्यों करते हैं, हम प्लास्टिक के मटेरियल यूज़ क्यों करते हैं। हमने काफ़ी देखा है कि मिल्क के लिए, वाटर के लिए, घर में पिकल्स के लिए, फूड के लिए हम प्लास्टिक के कंटेनर ही यूज़ करते हैं। क्यों? क्योंकि सबसे पहले तो ये लाइट वेट होते हैं, प्राइस इनका कम होता है, स्ट्रेंथ ज़्यादा होती है, वेट इनके कम होने करके हम इजीली हैंडल कर सकते हैं, एक जगह से दूसरी जगह हम उसको कैरी कर सकते हैं, है ना। प्लास्टिक्स काफ़ी कार्स में, एयरक्राफ्ट में, स्पेस क्राफ्ट में काफ़ी यूज़ होता है, काफ़ी slippers, furniture, decoration pieces, plastic बहुत जगह यूज़ होता है। प्लास्ट why plastic is non reactive. पहली बात तो ये किसी के साथ रिएक्ट नहीं करता, किसी केमिकल्स के साथ, किसी मेटल्स के साथ रिएक्शन नहीं होती। Plastic is light, strong, durable.
प्लास्टिक क्या है? हल्का है, स्ट्रॉन्ग है, मजबूत है, ड्यूरेबल है, इजी टू हैंडल है, ठीक है, हम इसको कैरी कर सकते हैं, चीप है, लाइट वेट है, इसलिए हम मोस्टली लोग क्या करते हैं, प्लास्टिक का यूज़ करते हैं। ओके, नेक्स्ट है plastic are poor conductor. Main main point क्या है, plastics are poor conductor of poor conductor of heat. देखो हीट और इलेक्ट्रिसिटी दोनों का पुअर कंडक्टर होता है ये, ठीक है, इसलिए हम इलेक्ट्रिक वायर्स जो उसको कवर करा हुआ है, स्क्रू, उसके हैंडल्स, अपने फ्राइंग पैन्स वगैरह के हैंडल्स सब किस चीज़ के होते हैं, प्लास्टिक के होते हैं। स्क्रू ड्राइवर के हैंडल्स प्लास्टिक के होते हैं क्योंकि ये bad conductor of heat and electricity है, इससे इलेक्ट्रिसिटी और हीट फ्लो नहीं करती। Okay, plastics and the environment. अब प्लास्टिक हम इतना यूज़ भी कर रहे हैं, हम उसके बेनिफिट्स भी बता रहे हैं, तो क्या प्लास्टिक हमारे लिए या हमारे एनवायरनमेंट के लिए अच्छा है? अब हमारे पास दो तरह के मटेरियल होते हैं, बायोडिग्रेडेबल और नॉन बायोडिग्रेडेबल। बायोडिग्रेडेबल मटेरियल वो होते हैं जो डीकम्पोज्ड हो जाते हैं अपने आप, जो गल के सड़ के एनवायरनमेंट में ही ख़त्म हो जाते हैं। लेकिन नॉन बायोडिग्रेडेबल सब्सटेंसेस वो होते हैं जो एनवायरनमेंट में ख़त्म नहीं होते, वो एनवायरनमेंट में इधर उधर घूमते ही रहते हैं, एनवायरनमेंट पल्यूट करते हैं, ठीक है। तो प्लास्टिक एक ऐसा मटेरियल है जो ये ख़त्म नहीं होता। Some plastic takes several years to decompose. It is not environment friendly. In case environment pollution beside the burning process is a synthetic material is quite slow and it does not get completely burnt easily. कहते हैं जो ये है ये एनवायरनमेंट फ्रेंडली नहीं है, जो प्लास्टिक है वो ईजिली डिकम्पोज नहीं होता, ठीक है। तो हमें क्या करना चाहिए, इसका यूज़ कम से कम करना चाहिए क्योंकि ये बहुत पोल्यूशन फैलाते हैं, एनवायरनमेंट को पोल्यूट करते हैं। क्या हम इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं? अब हमारा क्वेश्चन यही है, यस, कैसे? लेकिन हमें क्या करना है, avoid the use of plastic, make use of bag made from cotton और jute. The biodegradable non biodegradable waste should be collected separately. Plastic this is your home can suggest some other way in which you can contribute toward reducing the. कहते कैरी बैग हैं जो पॉलीथीन की बजाय कॉटन और जूट के यूज़ करो, उसका प्लास्टिक का यूज़ कम से कम करो, बायोडिग्रेडेबल नॉन बायोडिग्रेडेबल सब्सटेंसेस को अलग अलग कलेक्ट करो घर में।
ताकि हम जो प्लास्टिक्स है उसको दोबारा से रिसाइकल कर सकें। जो एक रिस्पॉन्सिबल सिटीजन है, हमारे पास फाइव आर प्रिंसिपल है, हमें ये यूज़ करना चाहिए। Five R principle, reduce, reuse, recycle, recover, reuse. Reduce मतलब कम से कम यूज़ करो, रीयूज़ अगर एक बार यूज़ कर लिया, अगर वो दोबारा यूज़ हो सकता है तो उसको दोबारा से यूज़ करो। रिसाइकल उसको दोबारा मेल्ट करके, जैसे हम कहते हैं कि मेल्ट करके दोबारा नई चीज़ बनाई जा सकती है। उसको रिकवर करो, रिफ्यूज़ करो, उसको यूज़ करने से रिफ्यूज़ कर दो, हम यूज़ ही नहीं करते। ये वाली हैबिट्स क्या करेंगी, हमारे एनवायरनमेंटली फ्रेंडली होंगी। ओके, चलो अब हमारे कुछ सॉल्यूशंस हैं, मैं एक्सप्लेन कर देती हूँ। Explain why some fibres are called synthetic. कई फाइबर्स को Synthetic Fibres क्यों बोलते हैं? Fibres prepared by human beings are called synthetic fibres. अभी हमने पढ़ा ही है कि जो फाइबर्स, जो फाइबर ह्यूमन बीइंग बनाते हैं हम उसको क्या बोलते हैं, Synthetic Fibres. ठीक है, tick the correct answer. Rayon is different from synthetic fibres because, because it is obtained from wood pulp. <clears throat> ठीक है, fill in the blanks. Fill in the blanks क्या है, देखो Synthetic Fibres आर कॉल्ड किस क्या क्या बोलते हैं, आर्टिफिशियल और man made. Synthetic fibres are synthet synthesis from raw material called petrochemicals. Like synthetic fibres plastic is also polymer. हमने ये पढ़ा ही था अभी बुक्स जब चैप्टर एक्सप्लेन कर रहे थे। Give example which is indicate nylon is very strong. Nylon के बारे में भी हमने अभी पढ़ा कि ये स्ट्रॉन्ग क्यों है, इसकी रोप्स बनती है, पैराशूट्स बनते हैं, रॉक क्लाइंबिंग के लिए यूज़ होती है, हमने अभी रीड किया ये, है ना। नेक्स्ट है explain why plastic container are favourable for storing. ये भी हमने अभी रीड किया, क्यों हम प्लास्टिक कंटेनर्स को यूज़ करते हैं, बिकॉज जो प्लास्टिक कंटेनर्स है वो क्या है, लाइट वेट है, लोअर प्राइस है, गुड स्ट्रेंथ है, ईजी हैंडलिंग है। ओके, देखो बेटा जो हमने चैप्टर एक्सप्लेन किया वही क्वेश्चन होते हैं। अगर आप चैप्टर केयरफुली लिसन करोगे, केयरफुली उसको समझोगे तो आपको क्वेश्चंस लिखने ईजी हो जाएँगे। Okay, explain the difference between thermosetting and thermoplastic. Thermosetting और थर्मोप्लास्टिक में हमें अभी पढ़ा है। जो थर्मो, थर्मोसेटिंग है उनको हम मोल्ड नहीं कर सकते, दोबारा से हम बेंट नहीं कर सकते, लेकिन थर्मोप्लास्टिक को हम बेंड करके उसको रीयूज़ कर सकते हैं, रिसाइकल कर सकते हैं, है ना। उसके एग्जाम्पल्स दे रखे हैं। They can be bent easily, more brittle break when they bent, softening of thermo is not possible even when heated. कहते हैं जब उसको गर्म करते हैं फिर भी वो सॉफ्ट नहीं हो सकते, लेकिन जो थर्मोप्लास्टिक है वो सॉफ्ट हो जाती है। Okay, explain why the following are made up of thermosetting plastic.
Sauce pan handles और इलेक्ट्रिक प्लग्स। कहते बताओ कि थर्मोसेटिंग प्लास्टिक से क्यों बनती है। देखो हम बता ही रहे हैं कि थर्मो जो प्लास्टिक है उसको हम अगर गर्म करेंगे तो वो बेंट हो जाता है, तो जो हमारे इलेक्ट्रिक स्विचेज है वो भी हीट प्रोड्यूस करते हैं, सॉस पैन है वो भी जब हम उसको गर्म करेंगे, हैंडल्स हैं वो हीट प्रोड्यूस करेंगे तो वो अपने आप बेंट हो जाएँगे, है ना। तो इसलिए thermosetting plastic can not be reshaped even when heated. Also thermosetting plastic like bakelite, melamine etcetera are poor conductor of electricity, hence they are used in such purpose. कहते हैं क्यों यूज़ होते हैं, क्योंकि वो bad conductor of heat and electricity हैं और ये मोल्ड नहीं होते, बेंट नहीं होते। Categorize the material following product can be recycled and cannot be recycled. Cannot be recycled, telephone instrument, cooker handles, electric switches. हम अभी पढ़ ही रहे हैं कि थर्मोसेटिंग से बनते हैं, थर्मोसेटिंग दोबारा यूज़ नहीं होता, है ना। Plastic toys, plastic chairs, carry bags, ये क्या होते हैं, रिसाइकल्ड। ओके, आगे भी एग्जांपल है, plastic covering of electric wire, ball pen, plastic ball bowls. Okay, next question, Rana wants to buy shirt for summer, should he buy cotton shirt और shirt made from synthetic material? Advice. कहते हैं उसने एक शर्ट खरीदनी है, राणा है कोई, उसने एक शर्ट खरीदनी है, वो कौन सी शर्ट खरीदे, कॉटन की शर्ट खरीदे या फिर सिंथेटिक मटेरियल की। Cotton is a good absorb of water, so it can absorb sweat produced by the body and expose it to environment. The sweat therefore evaporate, which cools the body, but cloth made from synthetic material cannot absorb sweat and therefore cannot produce the cooling effect of cotton. Hence Rana should buy cotton shirts. कहते हैं उसको कॉटन शर्ट ही खरीदनी चाहिए, क्योंकि कॉटन शर्ट क्या होती है, जो स्वेट को प्रोड्यूस करती है और हमारी बॉडी को कूल रखती है। लेकिन Synthetic Fibres होते हैं जो, वो ना ही वो स्वेट को एब्जॉर्ब करते हैं, ना ही हमारी बॉडी को कूल रखते हैं वो। Okay, give example to show that plastic are non corrosive in nature. Plastics are non reactive in nature even with strong chemical, hence they don't get corroded and therefore no corrosive in nature. कहते हैं जब वो किसी के साथ रिएक्ट ही नहीं करते तो कोरोड कहाँ से होंगे, है ना। एग्जाम्पल्स दे रखी हैं। अच्छा, should the handle and the bristles of toothbrush be made up of same material? Explain your answer. No, है ना, हमें पता ही है कि जो उसका हैंडल है वो थोड़ा हार्ड होता है और जो ब्रिस्टल्स होते हैं वो सॉफ्ट होते हैं। In a toothbrush, the handle should be hard and strong so it does not break, while bristles should be soft and flexible. Hence, handle and sh-, uh, handle should be made up from plastic, which bristle should be made from nylon. Okay, avoid plastic as far as possible. Comment on your advice.
कहते हमें प्लास्टिक अवॉइड करना चाहिए, है ना। क्या आप कैसे हम कमेंट करो, अपनी एडवाइस दो। हाँ बिल्कुल करना चाहिए। क्यों करना चाहिए? देखो नॉन बायोडिग्रेडेबल है, if they are burnt poison gases are released. Plastic dump in the ocean affect marine life, can cause death of marine animals. Plastic dump on land can also be fatal, है ना। जो animals can swallow then and plastic can choke their respiratory system. कहते हैं एनिमल्स उनको खा लेते हैं, वो डाइजेस्ट तो होता नहीं है, तो उनके रेस्पिरेटरी सिस्टम पे इफेक्ट करते हैं। बट ये मैच दी कॉलम्स हैं। ओके, नेक्स्ट है manufacture synthetic actually help in conservation of forest comment. कहते हैं अगर Synthetic Fibres की बात करें, कहते हैं ये कंजर्वेशन ऑफ फॉरेस्ट से कैसे रिलेटेड है, कहते हैं ये फॉरेस्ट को बचाने में कैसे हेल्प करता है। देखो natural fibres are mainly obtained from plant and trees, hence obtain them need to cut down trees. कहते हैं नेचुरल फाइबर्स प्लांट और ट्रीज से बनते हैं। जब हमें नेचुरल फाइबर बनाने हैं तो हमें क्या करता है, कट डाउन करने पड़ते हैं कि इनको ट्रीज को, डिफरेस्टेशन होती है। लेकिन Synthetic Fibres किससे बन जाते हैं, पेट्रोकेमिकल से। सो डिफरेस्टेशन होती नहीं है, जब डिफरेस्टेशन नहीं होगी तो कंजर्वेशन ऑफ फॉरेस्ट है, है ना। Okay, describe an activity show that thermoplastic is poor conductor of electricity. Thermoplastics to show the thermoplastic bad conductor of electricity, we can design circuit with wire, bulb, battery, metal, uh, metal piece and a PVC shown in figure. देखो मेटल्स हैं, थर्मोप्लास्टिक हैं। जब मेटल से हमने चलाया तो बल्ब ग्लो करा, थर्मोप्लास्टिक से ग्लो नहीं करा। In the first case we, we, we have a metal piece shown in the figure. We notice that the bulb will glow, will taken PVC metal bulb will not glow, hence form experiment show the thermoplastic bad conductor of, उनमें से इलेक्ट्रिसिटी और हीट पर पास नहीं होती, इसलिए वो क्या है, bad conductor of heat and electricity. Okay, chapter complete with the solution. Okay बेटा, thank you, have a nice day.